तो हलो गाइस कैसे हैं दोस्तों हाजूरू आपका दोस्त मुजफरन सारी एक नए ब्लोग के साथ तो आज हम जाएंगे पहाड़ पे जाएंगे बहाँ पर एक बाबा है शाहाली बाबा उनकी दरगा है और लोग प्यार से पहाड़ वाली दरगा भी कहते हैं तो आपको नज सारा तो गाइस अंदर आ चुके हैं आप देखते होंगे गेट आपको नजर आता होगा अंदर एंटर हम हो चुके हैं और अब इधर जाएंगे तो गाइस आप देखते होंगे यह रास्ता फ़ला सा उबल खाबड है आके बैसे हमने सोचा था कि शायद रोट अच्छा होगा लेकिन रास्ता काफी उबल खाबड है काफी पराना रोड है ना यह इस वज़े से थोड़ा उपर सा रहा है जी आज पानी नहीं लाए है क्य और पहाडी पे यह चड़ाई बगर काफी है तो प्यास काफी लग रहे है आके पी याद नहीं रखा पानी लाना आपने और अब इधर जाएंगे गाइस उपर तो गाइस बिल्कुल थकान हो गई है काफी चड़ाई है और अभी आदी चड़ाई भी नहीं चड़ पाए हम और आप देख सकते हो कितनी उचाई है सामने वो अधर जलमहल नजर आ रहा है जैगल नजर आ रहा है वो पानी सा आप देखते होंगे वो जलमहल का पानी है तो यहाँ से जैपुर दिख रहा है खोब यह पिंक सिटी जैपुर गुलाबी शहर जैपुर बहुत थखान होँद है पैदल चल रहे हैं लेकिन मज़ा भी आ रहा है वो कहते हैं जहां पर दु़ होता है तो उसमें कहीं न कहीं सुक भी होता है तो यह यह है जब हम आगे जाएंगे तो हजरत की दरगा है बहां पर जाएंगे और फिर उधर दो मंदर हैं उधर भी जाएंगे तो सुख इसी बात का है कि दोनों जगह का नजारा करेंगे हजरत किया सलाम पेश करेंगे तो अच्छा रहेगा हजरत दरबार अलीश शाह बाबा रह अभी यही सेड़ियां चड़कर ऊपर आ चुके हैं और अभी सलाम करने जाएंगे इसके पहले कुछ अभी तर्गा शरीव में सलाम करके हम आए हैं आप ने भी सलाम किया इतनी देर तर्गा शरीव में अभी तर्गा शरीव में और इस साइड में और आगे चलते हैं तो इधर एक बोर्ड भी है आपको दिखाएंगे और यह किस बोर्ड पर लिखा हुआ है दर्गा दरवार अलीशाह तो और तो ठीक है अब दूसरी साइड पर आपको दिखाएंगे किसे क्या व्यू है आपको इधर भी दिखाएंगे इस साइड से हम देखते हैं तो ऐसा दिखता है और गाइस दर्गा शरीव का यह दूसरा गेट है यह यह गेट बंद रहता है और दर्गा शरीव में इस गेट से आई दर्गा यह दोस्तों अभी हम दर्गा की दूसरी साइड में यहाँ पर मौजूद है और आप देख सकते हैं और इस साइड का नजारा कुछ इस तरह से है इधर इस साइड में फिर यह बराबर में पहाड है और फिर थोड़ा अगर इधर देखेंगे तो सामने एक मंदर भी है दिन है तो काफी लोग यहाँ पर आए हैं दर्गा पर सलाम करने के लिए काफी औरते भी हैं बच्चे भी हैं इतना अच्छा लगता है इस पहाड़ी वारी दर्गा पर आते हुए अगर आप लोग आओगे न आपको भी अच्छा लगेगा इंदम बढ़े पहाड़ी से अभी हम लोग उतर आये हैं नीचे और यहां पर एक अंकल जी का चाय का फेला या कोका कुछ भी राते हैं तो यहां पर अब हम लोग पैठेंगे और चाय पीएंगे और फिर जाएंगे तो दोस्तो आज का ब्लॉग बस यहीं पर एंड करते हैं तो याद रखिएगा इस नाचीज मुझफर अशारी को और वीडियो ब्लॉग अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेर जरूर करिएगा और हो सके तो चैनल को सब्स्ट्राइब करिएगा ठीक है होके है बाइ दाका